हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरी यूट्यूब चैनल LWD Job में। पर्मानेंट vacancy की बात करेंगे इस वीडियो में। भारतीय पटसन निगम लिमिटेड की तरफ से ये vacancy जारी की गई है, जिसमें ग्रेजुएट पास कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी जो है इसमें काफ़ी अच्छी आपको मिलने वाली है। फ्रेशर जहां अप्लाई कर पाएंगे तो सैलरी 21,500 से लेकर 86,000 तक रखी गई है। ठीक है, और भी कई पोस्ट हैं, यदि आप आवेदन करने के इच्छुक रहेंगे जहां पर ग्रेजुएट पास कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं, तो मुझे लगता है कि ऐसी vacancy की सूचना जो है आप लोगों तक ज़रूर पहुंचनी चाहिए, और जहां पर्मानेंट vacancy हो। तो चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले ऑफिशियल वेबसाइट पर भारतीय पटसन निगम लिमिटेड JCI, इसमें जो है रिक्रूटमेंट सेक्शन में 10/9/2024 का, यानी बिल्कुल फ्रेश एडवर्टीजमेंट है, कल ही जो है ये एडवर्टीजमेंट ऑफिशियल वेबसाइट पर डाला गया है। अ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एंटरप्राइजेज, इसमें vacancy जो है बिल्कुल पर्मानेंट जारी की गई है रेगुलर बेसिस पर। और ये vacancy जो है जो कि 6 राज्यों के लिए है, West Bengal, Bihar, Assam, Tripura, Orissa, Andhra Pradesh. Fresh recruitment and special recruitment drive first attempt. इसमें जो है ये एक अकाउंटेंट की vacancy है, जूनियर असिस्टेंट की vacancy है, जूनियर इंस्पेक्टर की vacancy है। यहाँ पर जो ये पोस्ट है जूनियर असिस्टेंट की, इसमें जनरल कैटेगरी 30 ईयर है, बाकी एज रिलैक्सेशन कैटेगरी वाइज बिल्कुल दिया जा रहा है। इसमें qualification graduate pass candidate, arts, commerce, science, जिससे भी आपने किया है, स्नातक आपकी complete होनी चाहिए और आप जो है कंप्यूटर पर काम कर पाएँ, M S Word, M S Excel की नॉलेज हो, minimum typing speed 40 word per minute in English. तो अभी आपने स्नातक complete किया हुआ है, ग्रेजुएशन आपकी complete है, कितनी भी परसेंटेज हो आपकी, अगर आप जूनियर असिस्टेंट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, बिल्कुल पर्मानेंट vacancy है, 21,500 से 86,000 तक सैलरी है, काफ़ी अच्छी रहने वाली है। टाइपिंग स्पीड तो है, उसके लिए आप लोग कोशिश कर सकते हैं। इंग्लिश में 40 वर्ड पर मिनट जो है मांगी गई है। ठीक है, तो इसको सीख लें। कोई यहाँ पर डिग्री या डिप्लोमा तो नहीं मांगा गया है, केवल आपको काम करना आना चाहिए। ठीक है, और बाकी जो पोस्ट हैं जैसे अकाउंटेंट की है, तो इसमें तो एक्सपीरियंस मांग रहे हैं काफ़ी अच्छा। कॉमर्स वाले कैंडिडेट, एम कॉम वाले कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं 5 ईयर एक्सपीरियंस के साथ में, और बी कॉम वाले 7 साल के अनुभव के साथ में यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। सैलरी काफ़ी अच्छी है, 28,600 से लेकर 1,15,000 तक है। इसमें नंबर ऑफ vacancy 23 है। कैटेगरी वाइज जैसे एससी की 4 है, एसटी की 2 है, ओबीसी की 5 है, ईडब्ल्यूएस की 2 है, यूआर की 10 है। ठीक है, जूनियर अकाउंटेंट में आप देखें 25 vacancy है, जिसमें एससी कैटेगरी की 4 है, एसटी की 2 है, ओबीसी की 6 है, ईडब्ल्यूएस की 2 है और अनरिजर्व कैटेगरी की 11 है।
एक और पद जूनियर इंस्पेक्टर, इसमें भी अनुभव मांग रहे हैं। ट्वेल्थ के साथ में तीन साल का अनुभव आपका होना चाहिए परचेज या सेल ऑफ रो जूट। तो अगर आपके पास कोई अनुभव नहीं है तो आप जूनियर अकाउंटेंट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि ये रेगुलर vacancy है और काफ़ी अच्छी सैलरी इसमें मिलने वाली है। ठीक है, टाइपिंग जो है वो बाद में सीखी भी जा सकती है। General category U R, E W S, O B C, इन सभी के लिए उम्र 30 साल है। O B C non criminal layer की 33 है, एस सी एस टी की 35 है, पी डब्ल्यू बी डी की 40 ईयर है और P W B D S C S T के लिए 45 है, ओ बी सी 43 ईयर है। एक्स सर्विसमैन के लिए as per government of India guidelines in force. Selection criteria, selection criteria में अकाउंटेंट का जो पद है उसमें computer based test first stage के लिए, दूसरा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, उसके बाद फाइनल मेरिट लिस्ट, बस एक एग्जाम है। और इसमें भी इन्होंने कह दिया कि 50% मार्क्स जो हैं वो लाने ज़रूरी हैं, S C S T P W B D को 45%। जूनियर असिस्टेंट के लिए आप देखें, जो भी कैंडिडेट अप्लाई करने के इच्छुक रहेंगे, आप किसी भी राज्य के कैंडिडेट हैं अप्लाई कर सकते हैं। कंप्यूटर बेस्ड test होगा और आपका टाइपिंग test रहेगा इंग्लिश का, उसके बाद जो है डीवी होगा, फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगी। अब हर स्टूडेंट्स को पता नहीं होती है ऐसी vacancy. इसमें क्वालिफाइंग मार्क्स भी जो है आपके 50% general, OBC, EWS, ex serviceman को चाहिए, 45% S C S T, P W D को। तीसरा जो पद था इंस्पेक्टर का, जूनियर इंस्पेक्टर का, तो इसमें केवल एक एग्ज़ाम है, डीवी है, ट्रेड test होगा इसमें और फाइनल मेरिट लिस्ट। ठीक है, syllabus भी जो इन्होंने नीचे दिया हुआ है कैसे अप्लाई करना है, तो सबसे पहले ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना है। तो रिक्रूटमेंट सेक्शन में जैसे ही एडवर्टीजमेंट आप देखेंगे, यहाँ पर एडवर्टीजमेंट नंबर है zero two oblique two thousand twenty four, recruitment in non executive cadre, दस नौ दो हज़ार चौबीस को जारी किया गया है और तीस नौ दो हज़ार चौबीस last date है आवेदन करने की। यहाँ पर क्लिक here to apply आपको नजर आएगा, बस इस पर क्लिक कर लेना है अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं। यहाँ पर लिखा है cut off date for calculating age and experience एक सितंबर 2024 रहेगा। ऑनलाइन एप्लीकेशन 10 सितंबर से स्टार्ट है, कल से शुरू है और अंतिम date जो है 30 सितंबर 2024 है। Date of computer based online examination to be announced later. तो ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक आप लोगों को प्रोवाइड किया जाएगा, चेक करते रहिएगा कि कब जो है आपका test होगा। एप्लीकेशन फीस यहाँ पर देखिए, S C S T P W V D category candidate are not required to pay any application fees, कोई फीस नहीं देनी है S C S T P W V D candidate को। जनरल Ex serviceman, OBC, EWS इनकी जो है रहेगी टू फिफ्टी रुपीज़, ठीक है। तो टू फिफ्टी रुपीज़ जो है आपको पे करना होगा। तो सोच समझ के जो है फॉर्म अप्लाई करिएगा। वैसे रेगुलर vacancy है, स्नातक आपका complete है, टाइपिंग जो है वो आप कर सकते हैं, सीख सकते हैं बिल्कुल। तो ऐसी vacancy के लिए आप ज़रूर आवेदन करें। तीस सितंबर last date है। भारतीय पटसन निगम लिमिटेड, भारत सरकार का उपक्रम, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एंटरप्राइज। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.